हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डिस्कस करेंगे हम क्वेश्चन नंबर 2 एक्सरसाइज 3.3। क्या कह रहा है देखो, डायग्राम आपके सामने गिवन है और ये एक पैरेललोग्राम है, इसने खुद ने बोल दिया और आपको वैल्यूज फाइंड करनी है एक्स वाई जेड की जो भी आएगी। फर्स्ट केस की बात कर रहा हूं मैं, देखो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपको पता है, ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं तो y इक्वल्स टू कितना हो गया 100 डिग्री। क्यों? ऑपोजिट एंगल, रीजन लिखता हुआ चल रहा हूं मैं ना साथ, ऑपोजिट एंगल। आगे देखो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास, x plus 100 degree equals to 180 degree होता है। क्यों? एडजेसेंट एंगल। तो इस हिसाब से x की वैल्यू क्या होगी, 100 उधर जाएगा तो 80 हो जाएगी। ओके, अगेन z की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, 80 हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये भी ऑपोजिट एंगल है भाई, अगर x आपके पास 80 आ गया तो z भी 80 आ जाएगा। अब बताओ क्या समझ में नहीं आया यहाँ तक, क्लियर है सभी को? क्वेश्चन नंबर 1 हो गया। नेक्स्ट देखो सेकंड, प्रॉपर्टी जरूर लिखना, उसके बिना मार्क्स नहीं देंगे टीचर्स। यहाँ देखो पहले 50 और y की बात कर लेते हैं। 50 degree plus y equals to क्या होता है 180। क्यों? एडजेसेंट एंगल, या लिख लो आप sum of adjacent angle are 180 या सप्लीमेंट्री। तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 130 हो जाएगी, 50 उधर जाएगा, 50 माइनस होगा 180 में से 130 हो गया, ठीक है। अब x इक्वल्स टू भी 130 हो जाएगा, क्यों? क्योंकि x और y दोनों क्या हो जाएंगे, ऑपोजिट एंगल। क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अगर ये 50 है तो यहाँ जो एंगल होगा वो भी 50 होगा, जिसको मैं यहाँ पर लेट कर लेता हूँ, मान लो आप A मान लिया मैंने ना, तो 50 degree plus A equals to, oh sorry, ये दोनों आपस में क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। सेकेंड, एक सेकेंड, तो ये जो A एंगल है ना वो भी कितना हो जाएगा, 50 डिग्री। मैंने अपनी मर्जी से लेट किया है यहाँ पर A, इसका रीजन क्या है, ऑपोजिट एंगल। देखो ये पूरा एक लीनियर एग्जाम होता है, आपको पता होगा, तो A plus Z equals to 180 होगा। इसका रीजन क्या है, लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स बोलते हैं, वैसे लीनियर एग्जाम भी लिख सकते हो। तो A की वैल्यू 50 है, Z की पता करनी है हमें, तो Z की वैल्यू कितनी होगी, 50 उधर जाएगा तो 130 हो जाएगी ये, ठीक है। क्लियर है यहाँ पे, 50 इधर चला गया, 50 माइनस हो गया इसमें से, ठीक है। सारे एंगल निकल गए ना, सबकी प्रॉपर्टीज देख लेना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखेंगे हम थर्ड केस। ओके ओके आ जाओ। देखो ये 30 है आपके पास, ये 90 है, तो आपको पता है ये भी क्या हो जाएगा आपके पास, फर्स्ट ऑफ ऑल ये भी 90 होना चाहिए, बट यहां पर देखो आप, ये आपके पास आपको पता है।
ये साइड ये साइड इक्वल है, इस तरीके से मैं बोल सकता हूँ, ये साइड ये साइड इक्वल है, इस तरीके से मैं बोल सकता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट थिंग सुनना आप इंपॉर्टेंट, जो डायगोनल्स होते हैं पैरेललोग्राम के अंदर, ये मैंने सिखाया था, देखो अगर एक लाइन ऐसे डायगोनल ऐसे कट कर रहा है तो ये जो जेड बन रहा है ना, इनके दोनों कोने वाले जो एंगल होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं आपके पास। तो आप इमेजिन करो इस डायग्राम को, इमेजिन करो, यहाँ से मैंने एक लाइन ड्रॉ करी, इमेजिन करना ये जेड, ये जेड के दो कोने हैं जो आपस में इक्वल होंगे, दिख रहे हैं आपको, दो कोने दिख रहे होंगे, एक वाई और जेड। तो जो वाई की वैल्यू होगी ना वही आपके पास जेड की वैल्यू आएगी, ठीक है। इस चीज को आप थोड़ा सा ध्यान दे लेना, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग सुनो, थर्टी डिग्री के साथ भी ऐसा हो सकता है कि हाँ हो सकता है, बट मेरी कहीं यूज नहीं आएगा, थर्टी डिग्री कहीं यूज नहीं आएगा। ये अगर नाइनटी है तो ये भी मेरे पास क्या हो जाना है, नाइनटी हो जाना है, हो जाना नहीं हो जाना, बिल्कुल हो जाना है। तो x इक्वल्स टू कितना हो जाएगा आपके पास, नाइनटी डिग्री हो जाएगा। बाइसेक्टर एंगल डायगोनल्स बाइसेक्ट लिख देता हूं मैं यहाँ पर, ठीक है। तो x ninety आ गया। अब आपको दिख रहा होगा ये एक ट्राइंगल है, इसको मैं नेमिंग दे देता हूँ ए ओ बी। अब इस पैरेललोग्राम के अंदर से अगर मैं एक triangle in triangle A O B लूं तो आपको पता है सम ऑफ एंगल जो होता है वो कितना होता है, एक ट्राइंगल में वन एटी डिग्री होता है। इसका मतलब x plus y plus thirty degree equals to one eighty होना चाहिए, ठीक है। X की वैल्यू अभी भी मैंने नाइन्टी फाइंड कर ली है, y की वैल्यू मुझे पता करनी है, थर्टी डिग्री इक्वल्स टू one eighty. अब आपको क्लियरली यहाँ पे दिख रहा होगा माइनस नाइन्टी और थर्टी को पहले ऐड करोगे हंड्रेड, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी उठा के इधर लिया वन एटी में से वन ट्वेंटी जाएगा, सिक्सटी डिग्री बचेगा आपके पास ओनली y की वैल्यू। और अभी अभी मैंने एक चीज आपको बताई यहाँ पर, क्या कि जो y और z है वो आपस में क्या होंगे, दोनों इक्वल होंगे। इसका रीजन क्या दिया मैंने आपको, ये z, इस z को क्या बोलते हैं, ऑल्टरनेट एंगल। ये सब प्रॉपर्टीज आप लिख लो, इनको मेंशन कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो y equals to z equals to sixty degree, ठीक है भाई, क्लियर है सभी को। तो देखो तीनों पॉइंट्स निकाल दिए मैंने, x की वैल्यू 90 डिग्री निकल गई है एंड y की वैल्यू आपके पास 60 डिग्री निकल गई है एंड z की वैल्यू भी ऑल्सो 60 डिग्री निकल गई है। क्लियर है सभी को? सेकंड केस आ गया सबको समझ में। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ वाले केस पर। आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पर, यहाँ तक पॉज करें, कॉपी कर लेना आप लोग। एक मिनट में इसका एक और बना लेता हूँ स्लाइड, इसमें ये कंप्लीट नहीं होगा। ओके, अब आ जाओ फोर्थ केस पर, है ना, ये वाला कर रहे हैं अपन, वही y इक्वल्स टू एट्टी हो जाएगा firstly, opposite angles, x plus eighty equals to one eighty हो जाएगा, सम ऑफ adjacent angles. X की वैल्यू कितनी होगी, 80 उधर गया तो 100 डिग्री हो गई, ठीक है, ठीक है। और देखो अगर x की वैल्यू 100 हो गई है तो यहाँ जो एंगल बनेगा उसकी वैल्यू, उसको मैं a मान लेता हूँ, a इक्वल्स टू x हो जाएगा, equals to 100 degree because it is on of opposite angles. अब आपको पता है a plus z equals to क्या होना चाहिए, 180 होना चाहिए, क्यों, लीनियर पेयर, ठीक है। A का वैल्यू अभी भी 100 फाइंड किया है अपन ने, तो z का वैल्यू कितना आ जाएगा आपके पास, 80 आ जाएगा। देखो सारी वैल्यूज लिख रहा हूं मैं वापस से। X की वैल्यू 100 डिग्री आई है आपके पास, y की वैल्यू, y की वैल्यू क्या आई थी भाई, y की वैल्यू 80 आ गई थी शुरुआत में ही, और z की वैल्यू भी 80 आ गई थी। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे? तो ये कंप्लीट हो गया फोर्थ केस। नेक्स्ट देखो फिफ्थ केस, पॉज कर लेना आप, मतलब पॉज करके नोट डाउन कर लेना ये सारी चीजें। फिफ्थ केस देखो, है ना, ये 120 है तो y भी क्या हो जाएगा, तो y equals to 112 degree हो जाएगा। अभी बताया मैंने आपको ऑपोजिट एंगल, ठीक है। ये 112 है और ये जो दोनों एंगल है, मतलब दोनों को एक एक मान लो, इन दोनों का सम कितना होना चाहिए 180, बताया एडजेसेंट एंगल की वजह से, तो मैं कह सकता हूँ 40 डिग्री प्लस z, पूरा एक एंगल मानो आप इसको, प्लस 112 डिग्री इक्वल्स टू क्या होगा, 180, 180 डिग्री होगा। क्यों, सम ऑफ एडजेसेंट एंगल्स, ठीक है। Z की वैल्यू फाइंड करनी है तो 180 में से माइनस कर दो, इन दोनों को सम कर लो पहले, तो कितना हो जाएगा ये 110 प्लस 40, 150, 152, 100 में से ये 150 जाएगा, कितना हो जाएगा 60, 20, 28 डिग्री हो गया ये। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? 8 2 10 1 0 3 4 5 1 50, एक सेकेंड कुछ गड़बड़ हो गई है इसके अंदर, चेक करने दो मुझे। 8 2 10 1 0 2 3 4 1 40, नहीं सही है। Z की वैल्यू कितनी होगी, 22, 28 हो गई ना। अब मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था Z वाला अभी अभी, है ना, दिख रहा है दोनों कौन है, यहाँ वाला यहाँ वाला। X इक्वल्स टू Z होगा आपके पास, क्यों, ऑल्टरनेट एंगल्स, एंगल्स, तो x का वैल्यू भी कितना आ गया, 28 डिग्री आ गया। अब आप सारे एंगल्स लिख दो यहाँ पर। X की वैल्यू है 28 डिग्री, y की वैल्यू है 112 डिग्री, z की वैल्यू है 28 डिग्री। बताओ समझ में आया क्या? ये फिफ्थ केस कंप्लीट, और ये इसी के साथ कंप्लीट होता है हमारा क्वेश्चन नंबर।